नमस्कार दोस्तों देख दुनिया में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अप मस्ट आप्लिकेशन के अंदर अपनी फोटो से वीडियो कैसे बना सकते हैं जिया फ्रेंड्स आज किस वीडिय शौट करना और गैस अभीतर का आपने हमारे इस वीडियो को like नी किया तो please इस वीडियो को like कर दिजीए और अपमारे चैनल पर नए हो तो या चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना और इसे all पर set कर देना है इससे आने वाली यमारी नहीं की notification आपको सबसे पहले मिला करेगी तो चलिए friends आज का ही video start करते हैं तो guys सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या होगा अपने play store में जाके आपको must application को download कर लेना है तो guys यहाँ पर दीख से तो मैंने screenshot लगा दिया must application का इस application को आपको download कर लेना है और download करने के बाद सिंप्री आपको इस application को open करना है तो चलिए friends यहाँ पर application को open कर लेते हैं और guys जैसे application को open करेंगे open करने के बाद guys सबसे first आपके सामने कुछ इस तरह का interface आ जाएगा तो guys सबसे बहले यहाँ पर आपको करना क्या होगा देखसके तो यहाँ पर आपके सामने कय सारे templates open हो जाएंगे देखसके तो कई सारे यहाँ पर photo से विडियो बनाने के लिए यहाँ पर templates आपके सामने आ जाएगे तो इस मैं से कोई भी आप template चूज कर सकते हो और उसमें अपनी photo यहां पर कई सारी category आपको देखने को मिल जाएगा और इसमें कई सारे आपको template भी मिल जाएगे जो भी template आप चूज करना चाहते हो यहां से कर सकते हो और इसमें अपनी photo import करके video create कर सकते हो तो guys example के लिए मैं यहां पर कोई भी एक video चूज कर लेता हूँ तो guys यहां पर देख तो कई सारे आपको template देखने को मिल जाएगे इसमें से जो भी आप चूज करना चाहते हो यहां पर चूज कर सकते हो तो फिलाल guys example के लिए मैं यह वाला ही template यहां पर चूज करता हूँ और उसके बाद यहां पर करना क्या होगा देख सकतो यहां पर create a video वाला जो option है इसके उसके बार हम click करेंगे तो guys जैसे हम इसके उपर click करेंगे उसके बाद guys यहां पर आपको अपनी gallery से photo select कर देनी है जिस photo से आप video create करना चाहते हो तो guys यहां से में कोई भी एक वीडियो को select कर लेता हूँ तो guys आप जिस photo से अपनी video create करना चाहते हो उस photo को आपको यहां पर select कर लेना है तो guys यह मैं यहाँ पर एक photo को select कर लेता हूँ तो यह वाली photo मैं यहाँ पर select करता हूँ देख सकते हैं यहाँ पर photo select हो चुकी है उसके बाद guys यहाँ पर confirm पे हमको click कर देना है तो जैसे हम confirm पे click करेंगे confirm पे जैसे click करेंगे उसके बाद यहाँ पर template में photo add हो जाएगी देख सकतो यहाँ पर photo add हो चुकी है photo add करने के बाद guys यहाँ पर अगर आप music change करना चाते हो उसके अंदर तो यहाँ पर नीचे की side में देख सकते हो आपको music का भी option देखने को मिल जाएगा तो जैसे इसके उपर आप click करोगे तो guys यहाँ पर देख सकतो नीचे की side में आपको कई सारे music देखने को मिल जाएगे इसमेंसे जो भी आप music select करना चाते हो उसके उपर आपको click कर देना है और वो music यहाँ पर इस template में add हो जाएगा तो guys music add करने के बाद यहाँ पर उपर की side में देख सकतो export का जो option है इसके उपर जैसी आप click करोगे यहाँ पर exporting start हो जाएगी तो guys हम इसके उपर click करेंगे और guys click करते ही देख सकतो यहाँ पर कुछ add शोगी तो guys क्या करना इस add को आपको close कर देना यहाँ पर 100% जैसे ही complete हो जाएगा यह वीडियो आपकी gallery में save हो जाएगी तो guys हम यहाँ पर थोड़ा wait कर ले थे जब तक यह percentage complete हो जाए और उसके बाद यह जो वीडियो रहेगी gallery में save हो जाएगी देख सकतो यहाँ हमारी जो वीडियो है वो हमारी gallery में save हो चुक है उसके बाद यहाँ पर आप WhatsApp, Facebook, Instagram कही पर भी इसको share कर सकते हो तो guys इस तरह से यहाँ पर आप must application के अंदर अपनी photo से वीडियो create कर सकते हो तो guys उमीद करता हूँ आपको चोड़ा सा वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों गर आपको इस वीडियो पसंद आये तो please इस वीडियो को like करना, share करना और अगर भी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए